चलिए अब आते हैं हम पंद्रहवें अध्याय पर, वर्तनी की अशुद्धियाँ। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि शब्द किससे मिलकर बनते हैं? वर्णों से मिलकर बनते हैं। और अधिकांश शब्द पे कोई ना कोई मात्रा होती है। इस तरह जो शब्द का रूप बनता है उसे हम शब्द की वर्तनी कहते हैं। कई बार हम लिखते समय गलत मात्रा लगा देते हैं या मात्रा को गलत स्थान पर लगा देते हैं, इससे हमारी वर्तनी गलत हो जाती है। जैसे कि देखिए इस चित्र में चिड़िया है, ये चिड़िया में इसमें चार वर्तनी दी गई हैं, इसमें से कौन सी सही है? इसमें ये वर्तनी हमारी सही है। तो बच्चों ये ध्यान रखना बहुत जरूरी है कि सही वर्तनी लिखने के लिए शब्द का सही उच्चारण हो व उसका सही रूप जानना जरूरी होता है। सही उच्चारण से ही आप सही वर्तनी का पता लगा सकते हैं। इसमें ये कुछ हमारे अशुद्ध शब्द दिए गए हैं व ये कुछ हमारे शुद्ध शब्द हैं। दूध, दूध का क्या होगा? ये। पड़ोसी, ये। महत्व, ये। स्वास्थ्य, ये। पुरस्कार, ये। हिरन, ये। बीमारी, ये। आशीर्वाद, ये। रुपया, ये। कृपया, ये। तिथि, मिठाई, पृथ्वी, क्योंकि, गुरु, श्रीमती, परीक्षा, आकाश, शरबत, साप्ताहिक। इस तरीके से ये हमारे शुद्ध शब्द हैं। चलिए अब आते हैं हम अभ्यास माला पर। इसमें हमें पहले में क्या करना है, निम्नलिखित प्रश्नों के हमें सही उत्तर देने हैं। तो पहला क्या है, वर्तनी किसे कहते हैं, स्पष्ट कीजिए। जब हम कोई शब्द लिखना चाहते हैं तो वर्णों को मिलाकर उस शब्द को लिखते हैं। अधिकांश शब्दों पर हमें मात्राएं भी लगानी पड़ती हैं। इस तरह जो शब्द का रूप बनता है उस शब्द को हम वर्तनी कहते हैं। दूसरे पर आते हैं, सही वर्तनी लिखने के लिए क्या जानना जरूरी है। सही वर्तनी लिखने के लिए शब्द का सही उच्चारण व उसका सही रूप जानना बहुत जरूरी है।
हम सही वर्तनी का पता कैसे लगा सकते हैं? हम सही उच्चारण करके सही वर्तनी का पता लगा सकते हैं। दूसरा है, हमें कुछ शब्द दिए गए हैं जिनकी वर्तनी सही है उस पर हमें गोला बनाना है। क्योंकि का कौन सा सही है? ये। आविष्कार का कौन सा सही है? ये। त्योहार का कौन सा सही है? ये। परीक्षा ये। किताब ये। स्वास्थ्य ये। इस तरीके से अगर हम सही उच्चारण करेंगे तो हम सही वर्तनी को आसानी से पहचान सकते हैं। अब आते हैं हम तीसरे पर। वाक्यों में काले मोटे छपे शब्दों को शुद्ध करके लिखना है। शेखर तीसरी कक्षा में पढ़ता है। इसका क्या होगा? कक्षा। रमन का स्वास्थ्य ठीक नहीं है। इसका क्या होगा? स्वास्थ्य। लड़कियां पढ़ रही हैं। इसका क्या होगा? लड़कियां पढ़ रही हैं। इस तरीके से आपको वर्तनी को सही करके लिखना है।